All videos of this channel is only for education purpose. We don't recommend any buy or sell, neither we provide any tips. RisGo Trading will not be liable for any losses or profit directly or indirectly. User is solely and fully responsible for the outcome.
नमस्कार दोस्तों, RisGo Trading के एक और वीडियो में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि आज मैंने क्या ट्रेड लिया दोस्तों, उस, उस ट्रेड लेने के पीछे क्या साइकोलॉजी थी, क्या गलतियाँ करी, क्या आज इस ट्रेड से मैंने सीखा दोस्तों, क्या प्रॉफिट लॉस किया, सारा कुछ बात करने वाला हूँ इस वीडियो में दोस्तों। तो वीडियो को एंड तक देखें दोस्तों और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का ट्रेड में ना मज़ा आ गया दोस्तों। मतलब आज जो ट्रेड किया ना, आज मार्केट ने मुझे जो सिखाया ना, गजब चीज़ सिखाया दोस्तों। और इतने दिन में ये चीज़ मैं कभी नहीं सीख पाया दोस्तों। तो चलिए मैंने क्या-क्या ऑर्डर लिया, क्या, चलिए देखते हैं। पहले चल सबसे पहले ऑर्डर बुक में जाते हैं और जैसे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने एक चौवालीस हज़ार एक सौ का पुट लिया, नौ बज के अट्ठाईस मिनट में लिया था, एक सौ अट्ठाईस अट्ठासी रुपये पैंतीस पैसे में। और दोस्तों उसको उसको स्क्वायर ऑफ किया दो सौ दो रुपये में पच्चीस पैसे में, नौ बज के चौवन मिनट में दोस्तों। तो आज मैंने एक ही ट्रेड लिया। आ, इसके पीछे भी एक रीज़न है दोस्तों, आगे बताता हूँ इसके पीछे क्या रीज़न है, वीडियो को एंड तक देखिए। चलिए सबसे पहले हम लोग पोजीशन देख लेते हैं कि कितना प्रॉफिट बना दोस्तों। तो जैसे देख सकते हैं दोस्तों, आज मैंने प्रॉफिट दो सौ आठ रुपये पचास पैसे किए और ये मेरा डैशबोर्ड रहा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग चार्ट पे जाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पे मैंने ट्रेड लिया और कहाँ पे एग्जिट किया और क्यों किया दोस्तों। तो चलिए चार्ट पे जाते हैं। तो दोस्तों जैसे देख सकते हैं ये आज का चार्ट है, मैंने ये आज का चार्ट है। तो क्या हुआ ना दोस्तों, जैसे देख सकते हैं कल अगर हम लोग देखें तो मार्केट इस जोन में बंद होता है दोस्तों। अब क्या हुआ, आज मार्केट यहाँ पे खुला, यहाँ पे ओपन हुआ और धड़ाम से नीचे आया। मतलब इसका मतलब आप समझ रहे हैं दोस्तों कि मतलब यहाँ इस जोन पे सेलर बहुत ही एग्रेसिव है, बहुत ही एग्रेसिव है। प्लस कल जिन्होंने यहाँ पे बाई किया होगा दोस्तों, वो क्या कर रहे हैं, इस जगह पे प्रॉफिट बुक कर रहे हैं दोस्तों। तो इसीलिए मार्केट धड़ाम से गिर नीचे आया। फिर क्या हो दोस्तों, इस जोन पे सपोर्ट लेके धीरे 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 ऊपर आया, इस जोन पे सपोर्ट लेके। अब क्या हुआ, इस जोन में जैसे आया ना दोस्तों, तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे ना एक रेजिस्टेंस ड्रॉ किया था, रेजिस्टेंस है तो इस जोन में आके इस कैंडल ने वीकनेस दिखाया था। और जैसे ही इस कैंडल दोबारा इस जोन पे आया दोस्तों, यहाँ पे ना बायर उतना एग्रेसिव नहीं दिख रहे थे मुझे, कैंडल बड़ा ही माने वीक दिख रहा था यहाँ पे। तो क्या हुआ, मैंने झट से पुट एक का एक बाय ऑर्डर लगा दिया।
अब क्या हुआ दोस्तों, जैसे कि दोस्तों आप ना दो तीन वीडियो मेरा देखे होंगे तो उसमें अपना गलतियाँ बताता था। गलतियाँ इन सेंस क्या होता था ना, मैं ना मतलब कहने का मतलब अपने स्टडी पे बिलीव नहीं करता था दोस्तों, अपने आप पे बिलीव नहीं करता था। और क्या होता था, जैसे ही दो तीन सौ रुपये का लॉस दिखता था ना, मैं यूँ झटक से भाग जाता था, उस ट्रेड को वेट ही नहीं करता था। और जहाँ पे मैं स्टॉप लॉस को डिफाइन करके रखता था वहाँ तक तो वेट ही नहीं करता था, क्योंकि मैं ना पीएनएल को बार बार देखते रहता था। उसकी वजह से क्या होता था, मुझे ही जैसे ही 200-300 का लॉस दिखने लगता था ना, मैं घबराने लगता था और वहाँ से मार्केट वहाँ से मार्केट से आउट हो जाता था। तो अब क्या हुआ दोस्तों, देखिए आज भी मैंने हालांकि पीएनएल को देखा, ऐसा नहीं करना चाहिए दोस्तों लाइव मार्केट में, नहीं तो क्या होगा ना, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं हो पाएगा और आप चीज़ें नहीं सीख पाएंगे अगर आप बार बार पीएनएल को देखते हैं तो। तो क्या हुआ, इस जोन मैं यहाँ पे ना कैंडल क्लोज होने से पहले झट से ले लिया। अब क्या होता है दोस्तों, जैसे ही मैं ले लिया कैंडल यहाँ पे क्लोज करता है, फिर देख सकते हैं एक छोटा सा ये कैंडल दोबारा ऊपर आया, तो ऊपर आया ना दोस्तों, इतने ही दूर में मेरे को ना मैंने ढाई सौ रुपये के आसपास लॉस दिखने लगे। अब मैं क्या करने लगा, मेरा माइंड कहने लगा कि ढाई सौ लॉस हो गए भाई, जल्दी अब निकल चल, बहुत बहुत लॉस हो रहा है। लेकिन फिर मैंने अपने आप को समझाया कि नहीं, मैं इस जोन को अगर मैं स्टॉप लॉस माना हूँ तो जब तक यहाँ से मार्केट ऊपर नहीं जाता मैं इस ट्रेड से बाहर निकलने वाला नहीं हूँ। मैं डटा रहा दोस्तों ट्रेड पे। अब क्या हुआ यहाँ पे दोस्तों, मुझे ये कैंडल बार बार डरा रहा था, बार बार नीचे आ रहा था, कुछ प्रॉफिट दिख रहे थे, फिर दोबारा ऊपर चला जा रहा था और मुझे दोबारा लॉस दिखने लग रहा था दोस्तों। फिर भी मैं क्या ट्रेड पे डटा रहा, डटा रहा इसीलिए कि भाई मैं जब स्टॉप लॉस डिफाइन किया हूँ तो वही जगह पे ही मैं निकलूँगा, उससे पहले नहीं निकलने वाला। तो अपने स्टडी पे बिलीव किया दोस्तों, अपने आप पे बिलीव किया और अपने प्रिंसिपल पे डटा रहा दोस्तों। उसका नतीजा क्या हुआ, धीरे धीरे देख सकते हैं मार्केट नीचे आया। मुझे लग रहा था क्योंकि यहाँ वीकनेस कैंडल दिख रहे थे, इतना बायर इतना एग्रेसिव नहीं हो रहा था, इतना इंटरेस्टेड नहीं था इस जोन पे बाय करने के लिए। देखिए कितना सेलिंग प्रेशर आया और नीचे यहाँ तक गया। अब दोस्तों जैसे ही ये कैंडल यहाँ तक आया ना, मैं क्या किया, क्लोज होते होने से पहले झट से मैंने अपना पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर दिया। क्यों कर दिया दोस्तों, अगर हम लोग कल की चार्ट में जाते हैं ना तो देख सकते हैं दोस्तों, ये मार्केट ने हाई लगाया, फिर देखिए हाई लगाने के बाद दोबारा इस जोन पे आके इस जोन को रिस्पेक्ट करके दोबारा मार्केट ऊपर जाता है, फिर दोबारा यहाँ से रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे आता है, फिर दोबारा इस जोन पे सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर की ओर जाता है। तो कहने का मतलब इस जोन को ना मार्केट बार बार रिस्पेक्ट कर रहा है। तो कल इस जोन को इतनी बार मार्केट रिस्पेक्ट किया तो मुझे नहीं लग रहा था कि एक सिंगल कैंडल इस जोन को नीचे तोड़ देगा।
हालांकि ये तो सारा प्रोबेबिलिटी की गेम होती है दोस्तों, तोड़ भी सकता था, लेकिन कम चांसेस थे दोस्तों, कम चांसेस थे कि यहाँ पे इस इस जोन को तोड़ पाएगा। तो मैं क्या किया, जैसे यहाँ पे आया कैंडल क्लोज होने वाली थी, मैंने झट से अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। तो दो सौ दो में बुक किया दोस्तों। हालांकि दोस्तों ये दो सौ ग्यारह बारह तक गया, लेकिन वो क्या होती ना दोस्तों, आप कभी ना टॉप और बॉटम कभी नहीं पकड़ पाएंगे दोस्तों। हालांकि कुछ ट्रेड में मैं ये कोशिश करता था जिसकी वजह से मैं लॉस देता था, या तो फिर जो प्रॉफिट आता था उसको एंजॉय नहीं कर पाता था। तो मैं क्या किया, इस जोन पे जैसे आया मैं अपना पोजीशन स्क्वायर अप कर दिया। और जैसे देख सकते हैं दोस्तों, इस जोन के आने के बाद देखिए मार्केट दोबारा ऊपर भागा। अब देख सकते हैं दोस्तों, इस ये कैंडल जब यहाँ पे वीक होने लगा ना, दोबारा कल के हाई के पास जब वीक होने लगा, तो मुझे दोबारा यहाँ पे पुट की अपॉर्चुनिटी दिखी। मैं दोबारा पुट बाई कर सकता था दोस्तों, लेकिन मैं ना किया, मैं सोचा कि नहीं दोस्तों, आज मैं जो प्रॉफिट कमाया हूँ ना उसको घर लेके जाता हूँ, उसको एंजॉय करता हूँ यार। मतलब दो तीन दिन से ना मतलब बैक टू बैक लॉस खा रहा था, बड़े बड़े लॉसेस खा रहे थे। तो मतलब सोचा कि कल प्रॉफिट मेरे को एटी टू रुपीज़ का हुआ था और आज दो सौ आठ रुपये का हुआ, तो इसको एंजॉय करता हूँ, ना कि दोबारा जो भी कमाया उसको दे दूँ। तो अल्टीमेटली क्या है ना दोस्तों, अपना कैपिटल तो आपको बचाना ही होगा ऐसे ऐसे करके। तो इसी की वजह से यहाँ पे अपॉर्चुनिटी दिख दिख तो रही थी, लेकिन फिर भी मैं नहीं लिया। हालांकि अच्छा ही किया, अपने प्रिंसिपल पे डटा रहा कि एक से दो ट्रेड से ज़्यादा नहीं लेने का है। हालांकि इनिशियल पीरियड में ये सब अगर आप मतलब ज़्यादा एक्सपीरियंस होते ना ज़्यादा मार्केट में, तो आप यहाँ पे रिस्क ले सकते थे, क्योंकि आपने उतना समय दिया मार्केट पे। लेकिन हालांकि मैं तो अभी तो नया हूँ ना, तो मैं ये रिस्क लेना ठीक नहीं समझा दोस्तों। तो यही रहा दोस्तों आज का लर्निंग। लर्निंग यही है आज का कि अपने ट्रेड पे बिलीव करें, अपने सिस्टम पे बिलीव करें, और जहाँ पे आपने स्टॉप लॉस डिफाइन किया है दोस्तों वहाँ तक वेट करें। ऐसा नहीं कि आपने पीएनएल को देखा और लॉस को देखते हुए डर के भाग गए। तो क्या होता है ना, मार्केट आपको ना कभी बॉटम में या टॉप में नहीं लेने देगी दोस्तों। वो आप जैसे ही ट्रेड लेंगे ना, पाँच दस रुपये ऊपर जाएगी, दस पंद्रह रुपये नीचे आएगी, इस तरह करके आपको डराएगी। तो अगर आप उस डटे रहे ना, उस डर पे काबू पाए ना दोस्तों, तो आपको ना रिजल्ट दिखेगा। जैसे मुझे आज ना रिजल्ट दिखा, मुझे हालांकि यहाँ लॉस दिख रहे थे, दो ढाई सौ का लॉस दिख रहा था, लेकिन फिर भी मैं डटा रहा, मैंने अपना प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो किया और एंड में रिजल्ट मुझे अच्छा मिला दोस्तों।
तो यही है दोस्तों आज का मेरा ट्रेड का एनालिसिस। तो I am sure दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर दोस्तों अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे शेयर करें दोस्तों, इसको लाइक करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें दोस्तों। दोस्तों क्या होता है ना, आप अगर चैनल को सब्सक्राइब करते हैं ना, आपके कुछ लगते नहीं है, लेकिन उससे क्या होता है ना, हम लोगों को बहुत मतलब ना एक मतलब सेल्फ मोटिवेशन मिलती है कि चलो भाई कुछ कर रहे हैं तो उसका रिजल्ट दिख रहा है, तो मोटिवेटेड फील हो, फील होता है दोस्तों। तो इसीलिए रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी कुछ वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिले मुझे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों।